नमस्कार दोस्तों गुड मॉनिंग कैसे आप लोग आप सभी का स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अभी हम है गाउं में मासा और अपना एक्षेन कैमेरा है गो नॉइज प्ले व्लॉग एडिशन फॉर के मेरे अडियर रिकॉर्डिंग अभी स्टार्ट है इसका आपको दिखाता हूं इसका ओडियो क्वालिटी वीडियो क्वालिटी और इमेज स्टेबिलाइजर कैसा है विद माइक कैसा है माइक बिगर अपको दोनों दिखाएंगे आज तो बने रहे है अपने साथ कि उसे एक खेट है कि यह सब मेरे मामा ससूर है उनके सब यह पूरे उनके खेते हैं आपको उपर से भी लेकर देखाऊंगा यह इनका घर है और यह हमारी गाड़ी चलो चलते हैं कि इसका स्टेबिलाइजर भी आप देखिये है अब जो लगे हुए है यह सब मिर्च है कि यह पूरी कि यहां तक देखिया आपकी नजर पड़े यह सब मेचे मिर्चे जेसा पूरी यहां तक पूरी मिर्चे मिर्चे कर दो कि सब जो भी आप देख हैं सब मिट्स लगी हुए सब और वो चो पट्टा है ना ये बीच वाला ढ़ा आप देख रहे हो ये लगा हुआ है को भी लगा उसके आप पदाते ने फिर गाम कर रहे हो मैं अभी आज हम यहां पे जाएंगे अब चलते हैं अब दो मौमा सशो के गर पास में एक यहां पर रहते हैं दूसरे यहां पर रहते बीस में चोटी सी दीवा लिए और यहां से यह पार्ट इनका है वह पार्ट उनका है और एक बाद दोस्तों आज का ग्यान वीडियो के अंदर ही दोस्तों जब भी आप गाड़ी को पार्किंग में रखो यह वाइपर उसको उठा लीजिए यह इस तरह से हाँ तकि उकाच के साथ एटेज ना हो और काच सीटिंग ना हो और यह खराब ना हो वाइपर जो अपनी ब्लेड है वह अज़िए यहां से चड़ते है उपर मेरे मामी जी है यह गुडिया है शाहिद ने दिख रहा होगा आपको अब चड़ते है इस सेडी आपको इसका उपर से एरियल भी दिखाता हूँ अब आपको दिखेगा शाहिद यह लोग आप यह देखेगे जिस्टाँ ने देखेगे जिस्टाँ कोई कमी ने होती है जगे इतनी रहती है आप सीटे में दोस्तु मैं बहुत कंटाज जाता हूँ कि यह जो रहु है कि यह कलौल करको प्लेस एक क्ञार के चीट मुस्को जोड़ता है और यह यह सहीं हो चीजा बंधा तहर जा कि आ मैं पर्टिकुलर कर यहां पर इस लिए आता हैंद। दोस्तों कि हां पर जगे बहुत अच्छी है और अक्मस। फर एकदम प्लियर रहता है अच्छा लगता है कि सीटी की भाग दौर से दूसर दूर मैं यहां पर सावर में दो से तीन बार तो आता ही आता हूं कि हमारी गड़ी ठीक है दूसर यह रेकॉर्ड हो रहा है भी 4k 30 fps पर यह रेकॉर्ड हो रहा है और विधाउट माइक इसका माइक कॉलेटी भी आपको मैं दिखाऊंगा ठीक है देखो यह जो आपको नीचे से दिखा रहा था वह ठीक है 1080 30 fps पर विध माइक ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों दूप सीधी चेहरे पर आ रही है तो मेरे ख्याल से मैं आख सायद नहीं मिला पाऊंगा कैमेरे के लेंच के साथ सिधा आख के उपर या रहा है इमेज क्वालिटी यह देखे दोस्तों यह मेरे मामा से सुर के लड़के है और वो लोग निकल भी गए खेद गुमने के लिए हलां कि वो लोग सबहें जल्दी उठ गए थे हमको खेद गुमाने के लिए पर हम लोग निउठ पाए वो सेटी की अभी टैन दोस्तों लेट टूटने की साड़े आठ बच जाते उठते उठते पर आप सो कुछ ज्यादा ही ले टूटने थे ठंडी बहुत थी आप है तो अब इसले ठंडी में तो नीन सबको ज्यादा ही रहती है ठीक है यह चीज है अभी देखते हैं इसका इमेज क्वालिटी कैसे इसकी पिक्चर लेता है फिर देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है जो भी है आपके साथ सेर करेंगे इसको ठीक है अभी देखते हैं आगे इसका कैसा रहता है सायद पीछे दूप आ रही है तो इमेज सायद ब्लाइक हो जाए दोस्तों कैमेरे के साथ यह होता है बट फिर भी दोस्त आज है हम मारसा में और वहाँ पर देखें दोस्तों साहद आपको camera कर दोस्तों camera बहुत बढ़िया है मैंने इसको two-wheeler के साथ अटेच करके देखा हुआ है और मैंने अपने कार के साथ भी इसके आटेच करके देखा है बट दोस्तों इसकी सेविंग कैप्शर जो कैप्शरिंग है दोस्तों इसकी memory बहुत जादा मतलब यह यूज करता है मतलब कि समझों उसको मैं 5-7 मीट का भी अगर वीडियो में इसका सूट करता हूं तो सिधा 10 GB तक वह पहुंच जाता है दोस्तों तो उसके वेज़े से दोसको मैं अपना वीड प्रोडक्त मुझे लगाए है ठीक है फिर बाकी आपकी मर्जी यह अच्छा इसले दोस्तों कि इसमें inbuilt माइक भी है वो भी अच्छा क्वालिटी का है एक्स्टानल माइक है वह अच्छी क्वालिटी का है बढ़िया क्वालिटी है दोसों ठीक है यह प्राइस जन के साथ यथ नहीं है दोस्तों कोई भी और कंपनी है यही है ओailable at का कफी दिन से दोस्तों मैं सोच रहा थे कि कुछ करू करूः करूब ब्डूसव टाइम नहीं मिल पा रहा था तो तो फिर कर नहीं पाया और पिर सुचा था कि चलता है और खेतों में इसका अन्बॉक्सिंग तो दोस्तों मैंने कर दिया था पर रेकोर्डिंग जो भी है इसके बस खेती खेदे मुझे यह चीज़ बहुत अच्छे लगती है मतलब कि कुछ भी अगर यहांगा मुझे कोई भी अगर भाणा मिलता है न सिंगल भाणा चोटा सा चोटा तो भी में यहां कर आई ज सब्सक्तोर अगा एब मैं इसके इमेच मुझे कलिक करता हो का तो आप उसको देख लीजिये ठीक है झाल झाल झाल